आईबीएन7 के सभी दर्शकों को 2016 की ढेर सारी शुभकामनाएं। नया साल आपके लिए मंगलमय हो। आप देख रहे हैं आज का मुद्दा, मैं हूं प्रवीण तिवारी। दिल्ली में नए साल के आगाज के साथ ही Odd Even Formula लागू हो गया है। लोग भी इस फार्मूले को लेकर संजीदा नजर आए और ऑड नंबर की गाड़ियां सड़कों पर दिखाई दी। आम लोगों के साथ मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत तमाम मंत्रियों ने कारपूलिंग की, लेकिन बहुत से लोग इस फार्मूले को लेकर परेशान भी दिखाई दिए। उनके मुताबिक सरकार ने फार्मूले को लेकर तैयारी पूरी नहीं की थी।
2016 का आगाज होने के साथ दिल्ली में केजरीवाल सरकार का Odd Even Formula भी लागू हो गया। स्कूल, कॉलेजों और ज्यादातर ऑफिसों की छुट्टियां होने की वजह से सड़कों पर ट्रैफिक कम ही नजर आया, लेकिन जो लोग सड़कों पर आए वो अपनी ऑड नंबर गाड़ियों के साथ ही उतरे। इतना ही नहीं, लोगों में जागरूकता लाने के लिए खुद मुख्यमंत्री केजरीवाल भी कार पूलिंग कर अपने दफ्तर पहुंचे। उन्होंने इस फार्मूले को सफल बताया।
दिल्ली के लोगों ने इसको अपना लिया है, ये मूवमेंट बन गया है और I am truly overwhelmed by the response that we have received so far. Delhi के लोग बहुत जबरदस्त लोग हैं, उन्होंने एक बहुत ही इम्पॉसिबल सा काम करके दिखाया है।
मुख्यमंत्री के अलावा दिल्ली के मंत्री भी कार पूलिंग कर अपने दफ्तर पहुंचे। कोई अपने साथी मंत्री की कार से घर से निकला तो कोई मंत्री ई रिक्शा से दफ्तर पहुंचा। वहीं परिवहन मंत्री गोपाल राय डीटीसी बस के जरिए अपने ऑफिस पहुंचे।
दिल्ली के लोग जिनके बारे में बहुत सारा कमेंट कहा जाता था कि ये तकलीफ नहीं बर्दाश्त करेंगे, आज मैं सड़क पर देख रहा हूं कि इतनी बड़ी मात्रा में जो है सड़कों से कारें गायब हैं और लोग, अधिकतम लोग जो है आज 8 नंबर को 1, 3, 5, 7, 9 नंबर की गाड़ियां सड़क पर दिख रही हैं।
इतना ही नहीं, BJP के नेता विजय गोयल मंदिर साइकिल से पहुंचे। BJP नेता इस फार्मूले का समर्थन करते नजर आए तो कांग्रेसी नेताओं ने इसे दिल्ली सरकार की अधूरी तैयारी बताया।
पॉजिटिव स्टेप है, एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इसको सफल होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से प्रदूषण का स्तर बढ़ा है उसमें किसी भी तरह से किसी भी रूप में उसके रोकथाम के लिए शुरुआत होनी चाहिए।
Odd Even का लोग, दिल्ली के लोग सहयोग करेंगे तो अवश्य इसका हमें कामयाबी मिलेगी, परंतु बड़े दिक्कतें आ रही हैं। और Odd Even का जब आप फॉलो कोई भी चीज़ आप कानून बनाते हैं तो राजनीति से उठकर कानून बनाना पड़ेगा।
आम लोगों की बात की जाए तो इस फार्मूले को लेकर वो काफी संजीदा दिखे और नियम कायदों के साथ ही सड़कों पर ऑड इवन की गाड़ियों के साथ उतरे। हालांकि कुछ मुसाफिर सरकार की इस योजना से परेशान रहे हैं। उनके मुताबिक बसों की संख्या कम होने की वजह से उन्हें काफी दिक्कत हो रही है।
ये जो इवन और नंबर के साथ जो है कल का तारीख में अगर मैं दिल्ली से बाहर जा रहा हूँ, जब वापस आते टाइम कल मैं वापस आ रहा हूँ, मैं क्या करोगे?
मैं कहना चाहूँगी बहुत अच्छा है और इससे पोल्यूशन कम होगा।
तो सर्टनली इस तरह से लोगों को अवेयर करना चाहिए कि भाई तुम्हें क्या फॉलो करना है, क्या फॉलो नहीं करना है, इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली चलाने।
बहरहाल बढ़ते प्रदूषण और ट्रैफिक को लेकर दिल्ली सरकार का ये फार्मूला बेशक सराहनीय है, लेकिन कुछ लोगों की राय है कि दिल्ली सरकार की इस योजना को लेकर तैयारी पूरी नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें परेशानी हो रही है। ये योजना कितनी सफल हो पाएगी, ये सोमवार को ही पता चलेगा। Bureau report, Delhi, IBN seven.
और कुछ सवाल हैं जो इस ऑड इवन का जो फॉर्मूला आज लागू हुआ है उससे खड़े होते हैं। तो पहले ये सवाल आज का मुद्दा में हम आपके सामने रखते हैं। क्या केजरीवाल सरकार ने बिना तैयारी के ऑड इवन का फॉर्मूला लागू किया है? दूसरा अहम सवाल ये कि क्या ऑड इवन फॉर्मूले का पंद्रह दिन में कोई असर देखने को मिलेगा जिसका इंतजार किया जा रहा है, और उस असर का आकलन कैसे होगा? तीसरा, क्या ऑड इवन फॉर्मूले को फेल कराना चाहती है BJP? ये एक सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि एक तरफ ये भी कहा जा रहा है कि अच्छा प्रयास है, करना चाहिए, दूसरी तरफ इसमें खामियों की बात भी कही जाती है। चौथा सवाल है कि क्या छुट्टियों के बाद सोमवार से बढ़ने वाली भीड़ के लिए सरकार के पास पूरे इंतजामात हैं? और पांचवा सवाल ये कि Kaisa raha Delhi Mein Odd-even के फार्मूले का पहला दिन? ये बड़ा अहम सवाल है। तो कई लोगों से हमने बातचीत की, उनकी राय तो हमारे सामने है, लेकिन आज का मुद्दा में आज तीन अहम दल और उनके तीन अहम चेहरे मेरे साथ जुड़ रहे हैं। इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ BJP के प्रवक्ता अनिल बलूनी साहब मौजूद हैं, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज मौजूद हैं और कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले आप तीनों को नए साल की बहुत बहुत बधाई। और जो आखिरी सवाल है उसी से शुरू करते हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। सौरभ के लिए तो ये अच्छा रहा होगा आज का दिन, क्योंकि अरविंद केजरीवाल खुश हैं और इसको एक कामयाब बता रहे हैं। लेकिन आलोक जी, Kaisa raha Odd-even का पहला दिन? आपकी गाड़ी ऑड नंबर थी, इवन नंबर थी?
नहीं, मेरी गाड़ी इवन नंबर है और आज मेरी गाड़ी पार्किंग में ही है, तो मुझे आपके चैनल की गाड़ी से ही आना पड़ा स्टूडियो तक। देखिए, जहाँ तक अभी प्रवीण जी बात करें तो दो कसौटी के आधार हो सकते हैं। एक तो पॉल्यूशन के लेवल की बात कर सकते हैं, दूसरा हम ये बात कर सकते हैं कि वास्तव में कोई राहत सड़क पर दिखाई दी कि नहीं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि राहत दिखाई दी, लेकिन उसके कई कारण और भी हैं। एक जनवरी है, वीकेंड है, और हमेशा एक जनवरी या वीकेंड के आसपास जो है वो कहीं ना कहीं ट्रैफिक ऑटोमेटिकली भी कम रहता।
आज आप, मैं तो एक बहुत निजी सवाल किया अभी, अब इस पे हम बहस पे आएंगे।
जी
क्या आपका दिन ठीक रहा आज?
नहीं, देखिए थोड़ी सी दिक्कत तो रही, लेकिन पॉल्यूशन कम करना है तो किसी दिक्कत को।
दिक्कत रही। चलिए, आलोक शर्मा जी को आज दिक्कत रही। अनिल बलूनी साहब, आपका दिन कैसा रहा?
क्योंकि मेरी गाड़ी <clears throat> का नंबर भी मेरे को कहीं बाहर छोड़ के आनी पड़ी, मैं भी किसी मित्र की गाड़ी से आया हूँ, तो निश्चित तौर पर शुरुआत में परेशानी हुई। लेकिन देखिए प्रवीण जी, एक तो जो आपका आपने सवाल भी किया कि हम लोग फेल करना चाहते हैं, मेरे को लगता है कि हम लोग सब चाहते हैं कि दिल्ली में प्रदूषण की जो मात्रा है वो कम हो, दिल्ली में पोल्यूशन कम हो, ये सब हम लोग चाहते हैं। उसके लिए परेशानियां झेलना कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। और मैं मतलब ये इससे सहमत हूँ कि पोल्यूशन कम करना चाहिए, लेकिन कुछ परेशानियां हुई हैं। आए एक और मैं ज़रूर आपसे चर्चा कर, शुरू करना चाहूँगा कि आज मैं देख रहा हूँ कि आ, आज वीकेंड, मतलब क्योंकि पहली तारीख है, लोग ज़्यादातर लोग छुट्टी पे हैं, तो आज इसका आ, असल में टेस्ट नहीं हो सकता। इसका टेस्ट मुझको लगता है सोमवार और मंगलवार को ही होगा कि कितनी परेशानी लोगों को होगी।
हम्म।
लेकिन देखिए इस बात पे तो कोई वो नहीं कि अगर प्रदूषण कम करने के लिए कोई कदम उठाए जाते तो उनका स्वागत होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन अभी मैं देख रहा था दिल्ली के परिवहन मंत्री जी का बयान आ रहा था कि ये बिल्कुल सफल हो गया है। <clears throat> तो मुझे लगता है कि अभी सफल सफलता की बात नहीं करनी चाहिए। एक सफलता का सबसे बड़ा पैमाना होगा कि दिल्ली में कितना प्रदूषण कम हुआ उसको।
ठीक है, वो तो अभी आईबीएन7 से एक्सक्लूसिव बातचीत में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है कि ये फॉर्मूला कामयाब रहा है। सौरभ बताएंगे कि ये फॉर्मूला कैसे कामयाब रहा।
नहीं नहीं।
सौरभ, आज का दिन आप लोग तो कह ही रहे हैं कि अच्छा रहा, तो मैं आपसे ये प्रश्न नहीं करूंगा, लेकिन ये अच्छा दिन कैसे रहा है, कैसे कामयाब आप लोग आज के दिन को कह रहे हैं, वो जरा पैनलिस्ट को भी बताएं, दर्शकों को भी बताएं।
जी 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 मैं मैं पहली बात तो ये कि बहुत सारी चुनौतियां थी इसके अंदर कि ये कामयाब होगा या नहीं होगा, क्या बहुत एनफोर्समेंट करनी पड़ेगी, क्या दिल्ली वाले इसको मानेंगे या नहीं मानेंगे। तो मैं आपको एक एग्जांपल दूं, कई बार आठ दस महीने का बच्चा पहली बार चलना सीखता है, दो चार कदम चलता है, थोड़ा लड़खड़ाता है, थोड़ा हिलता डुलता है, गिर जाता है, कई बार माँ उसको गले लगा लेती है, मगर माँ के लिए सिर्फ एक ही खबर होती है पूरे दिन की कि मेरा बच्चा आज चलना सीख गया, थोड़ा लड़खड़ाया है, थोड़ी गलतियां हैं, थोड़ी भूल चूक है, वो मानते हैं, मगर ओवरऑल जो स्टोरी मुझे लगती है आज दिन की ये है कि ये कदम सफलता की ओर बढ़ रहा है और प्रदूषण को रोकने के लिए ऐसे बहुत सारे कदम हमको उठाने पड़ेंगे। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि हम प्रदूषण को हमने काबू में कर लिया है या प्रदूषण कम हो गया है, मगर हाँ, एक कदम जो चुनौती भरा कदम था वो दिल्ली ने उठाया है और पूरा दुनिया इस बात को देखेगी कि दिल्ली जो पूरी दुनिया की सबसे प्रदूषित जगह थी।
आज मतलब क्या ट्रैफिक कम लगा या प्रदूषण कम की रिपोर्ट आई, कैसे आपको लगा कि आज सफल रहा, आज सफल रहा?
जी देखिए, देखिए मुझे जी जी एक तो मैं आपको खुद प्रथम दृष्टया मैं जब ट्रैफिक में निकला, एक तो ट्रैफिक कम था, जाहिर सी बात है आज पहली जनवरी है, कम लोग बाहर निकले हैं, कुछ ऑफिसेज भी बंद हैं, मगर मैं देखता रहा, मुझे इवन नंबर की गाड़ियां नहीं दिखी।
हम्म।
मुझे इक्का दुक्का कहीं पे इवन नंबर की गाड़ी दिखी पीछे से और मुझे अंदाजा लगा हो सकता महिला चला रही हो या हो सकता है कोई और कारण रहा हो, मगर मुझे मोटे मोटे तौर पे ऑड नंबर गाड़ियां आज सड़कों पे दिखी, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा सेल्फ रेगुलेशन है कि दिल्ली वालों ने खुद अपने आप को सेल्फ रेगुलेट। देखिए, लोकल के अंदर अगर आप कॉलोनी के अंदर गाड़ी चला रहे हैं तो कोई पुलिस वाला चालान नहीं काटता, मगर मैं आपको बताऊं कॉलोनी के अंदर भी जो लोकल गाड़ियां लोकल मार्केट तक जा रही थी वो भी ऑड नंबर की गाड़ियां थी।
हम्म। ठीक है, ये ये बात बहुत सही है, ये बात सही है कि आज आज रेगुलेशन जो है वो सेल्फ रेगुलेशन लोगों ने दिखाया है।
इसके लिए मुझे लगता है कि आप कुछ नहीं, सिर्फ आप प्रणाम कर सकते हैं दिल्ली वालों को।
आलोक जी, साल की शुरुआत अरविंद केजरीवाल साहब के पुतले हमने देखा सड़कों पर हैं, उनके उनके एक मिशन को या उनका एक उन्होंने एक जो प्रयास किया है उसको लोग दिखा रहे हैं। ऐसा लगता है साल की शुरुआत में ताल ठोक कर राजनीतिक तौर पर भी एक बड़ा कदम कामयाबी से रखने में तो कम से कम अरविंद केजरीवाल कामयाब रहे।
देखिए, मैं समझता हूँ दिल्ली की जनता ने जिस तरह से आज सहयोग दिया है, इसको कि सभी लोग त्रस्त हैं पॉल्यूशन से और पॉल्यूशन कम होना चाहिए, लेकिन अभी आज के दिन ही कहना कि साहब बहुत अच्छा कदम उठ गया है और बहुत पॉजिटिव नतीजे आ गए हैं, थोड़ा सा अभी संशय है कि उसका कारण यह है कि ठीक है राहत मिली है, आज फ्राइडे भी है, पहली जनवरी भी है और कहीं ना कहीं सर्दी का भी प्रभाव रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में क्योंकि ये पॉल्यूशन की मात्रा जो है, जो तमाम गाड़ियां आज ऑड इवन के तहत बंद हुई हैं, उनका बहुत ही कम कंट्रीब्यूशन है।
नहीं, मैं आपको बता दूं, जब आप बोल रहे हैं तो हम, क्योंकि आप अभी जो हम बातचीत से पहले पूछ भी रहे थे कि क्या स्थिति रही है पॉल्यूशन की, तो इस वक्त पॉल्यूशन मीटर भी लगातार दर्शकों के सामने चल रहा है, तो चाहे वो मंदिर मार्ग का इलाका हो या आर के पुरम हो, ये सभी इलाकों की हम स्थिति जो बता रहे हैं उसमें आप साफ देख सकते हैं कि आर के पुरम की बात करें, अच्छी हवा के लिए आ, जो हाँ साइट माइक्रोन की वैल्यू होनी चाहिए जो कि इस वक्त 326 है, यानी कि बहुत बुरे हालात, बहुत खतरनाक हालात में है।
जी। साठ माइक्रॉन पर क्यूबिक मीटर।
तो वैसे कोई और जो सबसे बुरे हालात आनंद विहार में बने हुए थे वो 150 दिखाई दे रहे हैं, यानी पहले के मुकाबले कुछ कम दिखाई दे रहे हैं, ये बात सही है। लेकिन ये सिर्फ आज कारें कम हुई हैं या आज वाहन सड़कों पर कम थे उससे इस वैल्यू में कोई फर्क आया आएगा ये कहना जरा मुश्किल है, थोड़ा सा इंतजार करना होगा। लेकिन बलूनी साहब, फिर भी इस कदम को रिस्पॉन्स देना दिल्ली की जनता द्वारा, ये भी अपने आप में अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी की एक बड़ी कामयाबी है।
नहीं नहीं प्रवीण जी देखिए, आज <clears throat> जो हुआ है पूरा दिल्ली की जनता को सलाम है। दिल्ली की जनता ने आज वाकई इसको बहुत अच्छी तरीके से आज अपनाया है। और लेकिन मैंने कहा ना कि परेशानियां जरूर थोड़ी हो रही है, लेकिन अच्छे कामों के लिए परेशानी में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसका असल टेस्ट इसका सोमवार और मंगलवार को होगा। उस दिन पता लगेगा मेट्रो की हालत क्या है, उस दिन पता लगेगा कि बसों की हालत क्या है, उस दिन पता लगेगा कि वैकल्पिक क्या क्या इंतजाम किए गए। इसलिए मुझे लगता है कि सोमवार मंगलवार को के दिन देखा जाएगा कि किसके क्या परिणाम होते हैं।
मतलब आप इसको सचमुच में आप ये सोच रहे हैं कि बुरे हालात होने वाले हैं और तब इनको जवाब देना मुश्किल हो जाएगा या हाँ।
नहीं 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 प्रवीण जी देखिए, नहीं नहीं प्रवीण जी देखिए, मैं शुरू से कह रहा हूं कि हम स्वागत करते हैं।
हाँ।
नहीं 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 देखिए, ये नहीं, हम स्वागत करते हैं, हम शुरू से कह रहे हैं कि जो भी काम पोल्यूशन कम करने के लिए होगा उसके लिए हम बिल्कुल साथ हैं। और जो भी हमारा सहयोग, इसमें केंद्र सरकार का भी सहयोग, जो कुछ हो, दिल्ली पुलिस आज देखिए, दिल्ली ट्रैफिक पुलिस बहुत मुस्तैदी से काम करती रही। सुबह से मैं देख रहा हूँ वाकई तो सबके सबके लिए, दिल्ली सरकार के लिए भी, दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के लिए भी, दिल्ली की जनता सबसे बड़ा आभार दिल्ली की जनता का है जो परेशानी सहन करके भी उसके बाद इस मुहिम में जुड़ रही है।
ठीक है सौरभ, ये तो एक बड़ा अहम सवाल है जो आप लोगों से पूछा ही जा रहा है, तो चाहे इसको रणनीति के तौर पर कहा जाए या जैसे भी कहा जाए कि साल की शुरुआत ही एक बड़े वीकेंड के साथ हुई, 1 जनवरी फिर सैटरडे संडे, लेकिन आपके लिए असली चुनौती सोमवार से होने वाली है, तो उसको लेकर कुछ इंतजामात या इन 3 दिनों में कुछ अंदाजा लगाने की कोशिश करेंगे कि लोगों की किस तरह की शिकायतें आ रही। आज जब 1 जनवरी है तब भी लोगों ने काफी शिकायतें की, ऐसा नहीं कि शिकायतें नहीं आई।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपको बताऊं, एक तो आ, ये निश्चित तौर पे स्ट्रेटेजिकली एक अच्छा समय है कि कम लोग बाहर निकले हैं और दो दिन और भी कम लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद मंडे आएगा। और मुझे लगता है किसी भी नई शुरुआत के लिए इसी तरीके का लीन पीरियड देखना चाहिए, जब आपका प्रशासन अपने आप को फाइन ट्यून कर सके, अपनी जो छोटी छोटी कमियां हैं उसको दूर कर सके। देखिए, तीन दिन बाद तक जो बस ड्राइवर्स, जो बस हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट कैरेजेस की बस हैं, वो भी रूट्स वगैरह अच्छी तरह समझ जाएंगी, समझ जाएंगी कि किस वक्त सवारियाँ सवारियाँ ज़्यादा रहती हैं, कहाँ से लेना चाहिए। जो हमारे वॉलंटियर्स हैं सिविल डिफेंस के, वो भी कई चीज़ों में समझ जाएंगे कि किस तरीके से आपको सड़कों के ऊपर फैसिलिटेशन करनी है। तो मुझे लगता है इन तीन दिनों में हम भी थोड़े और सतर्क हो जाएंगे, थोड़े और तैयार हो जाएंगे, और जब तीन दिन बाद ट्रैफिक बढ़ेगा उस वक्त हम लोग ज़्यादा तैयार होंगे।
अच्छा, आप खुद ही बताइए ना कि आज क्या आपको लगा कि ये चैलेंजेस हैं, इनसे इन, इनको हमें मीट करना पड़ेगा, मंडे हमारे सामने ये चुनौतियां बड़ी होंगी, तब जवाब देना तो मुश्किल होगा, इसलिए पहले से तैयारी कर लें।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि आज की जो पॉजिटिविटी बनी है, और मैं पूरा का पूरा श्रेय दूंगा, आ, कोई श्रेय ये आम आदमी पार्टी का श्रेय नहीं है, कांग्रेस BJP के बहुत सारे लोग, इनफैक्ट कांग्रेस BJP के आ, वोटर्स तो कांग्रेस BJP के ज़रूर हैं ही दिल्ली के अंदर, उन्होंने भी पूरा का पूरा इसके अंदर साथ दिया है, इनके नेताओं ने भी साथ दिया है और मीडिया ने बहुत साथ दिया है। देखिए, एक महीने में जो पॉजिटिविटी क्रिएट की है, जो अवेयरनेस बढ़ाई है, मुझे लगता है उसके जो परिणाम होंगे वो इस ऑड इवन से आगे बढ़ेंगे, दूरगामी परिणाम होंगे, क्योंकि लोगों के मन में, लोगों के बीच इस बात की बहस हो रही है। मैं मेट्रो में जा रहा था कुछ दिनों पहले, वहां पे लोग इस चीज़ पे बहस कर रहे थे कि ये ठीक है, गलत है, और कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं भाई इससे कैंसर होता है, ये होता है, वो होता है। मतलब इस बारे में जो चर्चा है, अवेयरनेस है, उसके बहुत दूरगामी परिणाम आएंगे। और मैं मीडिया को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा, धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने बड़ा सकारात्मक रोल प्ले किया है इस पूरी मुहिम के अंदर।
हाँ ठीक ठीक है। आलोक जी, क्या अभी मैं बलूनी साहब से भी ये सवाल पूछूंगा, कुछ स्ट्रैटेजी में कुछ बदलाव आया है? अभी कांग्रेस जो है वो इस आज के दिन के पहले तक मैंने जितनी भी बार इस पर डिस्कशन किया, मैंने देखा है कि एक विरोध का सुर देखने को मिला है। आज के हम साथ में हैं, बड़ा अच्छा प्रयास किया जा रहा है, कुछ ऐसा ही सुर बलूनी साहब का भी है। तो ये आज का दिन देखने के बाद ये सुर बदला है या स्ट्रैटेजी में कोई परिवर्तन है?
नहीं, ऐसा नहीं है प्रवीण जी। देखिए, कांग्रेस पार्टी हो और BJP के भी प्रवक्ताओं ने हमेशा ये कहा है कि पॉल्यूशन कम होना चाहिए, लेकिन हमने हमेशा जो प्रश्न उठाए थे वो इस बात पर उठाए थे कि आपकी तैयारी पूरी नहीं है। विपक्ष का काम ही यह है कि जो भी सरकार है उसके जो प्रश्न चिन्ह हैं उनको उजागर किया जाए, और मीडिया ने भी इसमें काफ़ी साथ दिया, मीडिया ने भी बहुत सी कमियां निकाली, बहुत सी चीज़ें निकाली, लेकिन अभी तक आज अगर बहुत अच्छा निकला था तो इसको कंटिन्यू और करना चाहिए था, लेकिन मुख्यमंत्री साहब ने शायद आईबीएन7 के एक इंटरव्यू में स्वयं ही स्वीकार किया है कि पंद्रह तारीख के बाद इसको हम बंद कर देंगे।
हम्म पंद्रह तारीख तक।
कोई बात नहीं, इसके बाद प्लान बी क्या है, हम तो उस पर भी प्रश्न चिन्ह उठाएंगे अभी कि क्या आपके पास मान लीजिए यहाँ पर अगर कोई रिजल्ट सकारात्मक मंडे ट्यूसडे में नहीं नजर आता है तो उसके बाद प्लान बी क्या है? क्या आप जो रोड पे कंजेशन है उनको दूर करने के लिए भी कोई कठोर कदम उठाएंगे? क्योंकि अभी तक जो दिल्ली सरकार का जो कंट्रीब्यूशन इस पूरी योजना में रहा है वो तो मात्र एक चिट्ठी का रहा है। उन्होंने एक चिट्ठी निकाली है, इसके अलावा उनका कोई कंट्रीब्यूशन मुझे अभी तक नजर नहीं आया है। लेकिन आप कौन से ठोस कदम उठाएंगे उन पर नजर रखेंगे हम।
ये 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 बढ़िया है, बड़ा बहुत बैलेंस आपने जवाब दिया है। बलूनी साहब, आप लोगों, आप लोग किस तरीके से इस पर जवाब देंगे? क्योंकि पंद्रह पंद्रह दिन के लिए तो अरविंद केजरीवाल ने अभी आईबीएन7 से एक्सक्लूसिव बातचीत में कह दिया कि पंद्रह तारीख के बाद इसको बंद किया जाएगा और फिर बाद में देखा जाएगा जब इसकी जरूरत पड़ेगी। तो आप लोग भी कह रहे हैं कि सपोर्ट करना चाहिए, देखना चाहिए, तो क्या अल्टीमेटली आप लोग इस मुहिम के साथ, जैसा अभी आप बता रहे हैं, रहेंगे और फिर ये एक बड़ी कामयाबी नहीं दिखाई पड़ेगी? क्योंकि वो तो कह ही रहे हैं कि हमने पंद्रह दिन के लिए स्कीम चलाई थी, तो आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल की एक कामयाबी ये तो मानना पड़ेगा।
नहीं देखिए प्रवीण जी, मैंने शुरू में भी कहा है कि एक तो सबसे महत्वपूर्ण बात ये होगी, जब पंद्रह दिन के बाद हम लोग एक पोल्यूशन का जो दिल्ली में जो मात्रा है, जो उसको उसका जो असेसमेंट करेंगे, सब लोगों को करना भी चाहिए। उस वक्त सरकार करेगी, राज्य सरकार भी करेगी, केंद्र सरकार भी करेगी, सब लोग करेंगे कि पोल्यूशन में कितनी कमी आई है, उसमें कुछ सुधार हो सकता है, सुधार हो अन्य तरीके पोल्यूशन कम करने के लिए क्या क्या हो सकते हैं उन पर भी चर्चा करनी चाहिए। इसलिए निश्चित तौर पे एक बार अभी इस योजना को, आज तो पहला दिन है, इसलिए थोड़ा देखते हैं क्या क्या असर रहता है, किस प्रकार के इस पूरे योजना के परिणाम रहते हैं, उस पर चर्चा की जाएगी बाद में।
सौरभ, पंद्रह तारीख के बाद इसको बंद कर दिया जाएगा, क्या ये एक ऐसा इंप्रेशन भी देता है कि बस किसी तरह पंद्रह तारीख तक का समय निकल जाए, हमने एक बड़ा मुद्दा खड़ा किया है, ये मुद्दा किसी तरीके से पूरा हो जाए और बस बात रह जाए किसी तरह से?
जी जी देखिए, पोल्यूशन कम करने के बहुत सारे मेजर्स सरकार ले रही है। जैसे एक अप्रैल से सड़कों पे वैक्यूम क्लीनर से सफाई होगी, ट्रक 11 बजे के बाद एंट्री करेंगे, ग्रीन टैक्स लगाया गया है, थर्मल पावर प्लांट्स को बंद करने की बात हो रही है, कंस्ट्रक्शन वगैरह के ऊपर भी थोड़ी लगाम लगाने की बात चल रही है। देखिए, ये जो इवन ऑड का तरीका है, इसको कहते हैं रोड रेशनलाइजेशन करने का तरीका, ट्रैफिक को थोड़ा रेशनलाइज करने का तरीका। और ये जो है इमरजेंसी रिस्पांस सिस्टम का एक हिस्सा होता है कि जब जब तापमान कुछ ऐसा होता है या परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा डेंजरस लेवल पे पहुंच जाता है, तो कई शहरों के अंदर ये कुछ समय के लिए ये कदम उठाए जाते हैं और पोल्यूशन लेवल जब थोड़ा सा कंट्रोल आ जाता है तो फिर से नॉर्मल किया जाता है। तो हमारी कोई मंशा नहीं है कि पंद्रह दिन के बाद इसको एक्सटेंड किया जाएगा। पंद्रह दिन के अंदर सिर्फ हम एक इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम की तरह इसको अपनाना चाहते हैं, एक बार देखना चाहते हैं, और जब जब आगे ज़रूरत पड़ेगी ये जो पोल्यूशन के लेवल्स हैं डेंजरस लेवल तक पहुंचेंगे तब तब इनको अपनाया जाया करेगा।
अच्छा, अभी आपने देखा बलूनी साहब हो, आलोक शर्मा जी हो, लगातार आपका सपोर्ट कर रहे हैं। पार्टी के जो दूसरे बड़े नेताओं की प्रतिक्रिया हम सुनवा रहे हैं वो भी कह रहे हैं। लेकिन अभी केजरीवाल साहब ने आईबीएन7 से बातचीत में ये कहा कि एक छोटू छोटी सी पार्टी है, छोटा सा नेता है, उसको मोदी जी काम नहीं करने दे रहे हैं। तो फिर जब एक तरफ BJP कांग्रेस सपोर्ट कर रहे हैं, उनके वोटर सपोर्ट कर रहे हैं, दूसरी तरफ इस तरह के आरोप, यानी आप अगर इस तरह सही तरीके से योजनाओं को रखें तो आपको सपोर्ट भी सही तरीके से मिलेगा, क्या ये इंप्रेशन भी नहीं जाता है?
नहीं, देखिए, मैं पूरी की पूरी पार्टी को दोष नहीं देना चाहूँगा। मैं मानता हूँ कि हर पार्टी के अंदर अच्छे लोग होते हैं और BJP के अंदर कई लोग हैं जो सकारात्मक बात कर रहे हैं और शुरू से कर रहे थे। मगर कई लोग हैं जिनके देखिए आज अखबार के अंदर पूरा का पूरा पेज छपा है, जिन्होंने कहा है कि जी ये तो स्कीम ही फेल होने के लिए बनी है और वगैरह वगैरह कई तरीके की बातें की। मुझे लगता है कि इस तरीके के लोग जो हैं वो माहौल ख़राब करते हैं और पार्टी को बदनाम करते हैं और इस तरीके की नेगेटिविटी से हमें बचना चाहिए।
नहीं, नहीं, मेरा प्रश्न ये नहीं था, मेरा प्रश्न ये नहीं था सौरभ, मेरा प्रश्न ये था कि मेरा प्रश्न ये था कि सीधे मोदी जी पर हमला करना तो यही है कि BJP आपको सपोर्ट नहीं कर रही, यहां पर चाहे बलूनी जी हो या जितनी, या आप खुद कह रहे थे कि आज तो जम के सपोर्ट मिला है, मतलब कोई अच्छी योजना ला रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं तो सब सपोर्ट कर रहे हैं, ये इंप्रेशन तो आप खुद दे रहे हैं अभी।
एक सकारात्मक पहल करनी चाहिए। आज नया साल है, पहला दिन है, शुभ शुरुआत है। जी देखिए, देखिए जी जी मैं बिल्कुल मैं ये ये कहना चाह रहा हूं कि देखिए, जैसे कि कल दानिक अफसरों की स्ट्राइक के अंदर एलजी साहब फोन के माध्यम से, हालांकि वो छुट्टी पे थे, वो दानिक ऑफिसर्स की मीटिंग के अंदर शामिल हुए। वहां पे फैसला किया गया कि जिस दिन ट्रायल रन है, जिस दिन ड्राई रन किया जा रहा है, उस दिन वो सारे के सारे दानिक ऑफिसर छुट्टी पे चले गए, आईएएस ऑफिसर आधे दिन की छुट्टी पे चले गए। ये एक बहुत ही गलत कदम था। आपने पूरा का पूरा एक षड्यंत्र कह सकते हैं कि रचा कि इस स्कीम को फेल कर दिया जाए। मैं सलाम करना चाहूंगा दिल्ली वासियों का जिन्होंने इस स्कीम को बावजूद इन सब षड्यंत्रों के इसको स्कीम को आगे बढ़ाया।
बलूनी साहब, क्या अभी सिर्फ सपोर्ट बातों में दिखा रहे हैं, मीठा मीठी मीठी बातों में सपोर्ट दिखा रहे हैं आप, हकीकत में नहीं?
मगर फिर भी मैं ये कहूंगा,
देखिए प्रवीण जी, वास्तविकता ये है कि आम देखिए इसमें अगर ये जो ये वाली ड्राइव चल रही है ऑड इवन वाली, इससे हटके बात करूं तो आप देखिए ये किस तरह की राजनीति करते हैं, केजरीवाल किस तरह की राजनीति करते हैं ये आप सब तरह जानते हैं। और रोज का रोज केंद्र सरकार को कोसना, अगर दिल्ली में कोई एक सिपाही भी गलती करते तो प्रधानमंत्री जी को गंदी गंदी भद्दी भद्दी गालियां देना, केजरीवाल जी का किस तरह की जुबान है ये तो मुझे समझ नहीं आता। उनके एक आ, मंत्री जो अपनी पत्नी के उत्पीड़न करते हैं उस पर भी वो प्रधानमंत्री जी को गाली देते हैं। उनके एक मंत्री अगर फर्जी सर्टिफिकेट रखते हैं, उनकी शिक्षा दीक्षा पे गड़बड़ी है तो उसके लिए भी प्रधानमंत्री जी को गाली देते हैं। तो ये तो इनकी फितरत है, इस फितरत से नहीं हट सकते। ये हर बात पे कोसना, अगर ये स्कीम फेल हो गई, ये योजना फेल हो गई तो केंद्र ने फेल कर दी है, पास हो गए तो केजरीवाल जी ने की है।
जी सौरभ, ठीक, वो कुछ कह रहे हैं आपके।
ये केजरीवाल जी की फितरत हो गई है।
देखिए देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा है, अगर कोई फोन, अगर कोई टेलीविजन पे झूठ बोले तो मुझे बड़ा एतराज होता है। प्रधानमंत्री की निंदा तब हुई जब सीबीआई ने मुख्यमंत्री के दफ्तर पर रेड डाली, कोई सिपाही की गलती नहीं थी।
बिल्कुल तो उनके उनके प्रमुख सचिव के ऊपर आरोप थे कि नहीं थे?
प्रधानमंत्री की निंदा तब हुई जब एलजी की गलती थी कि एलजी दानिक अफसरों की मीटिंग के अंदर शामिल हुए, उस चीज के लिए और उनकी पत्नी के उसके लिए प्रधानमंत्री की निंदा नहीं हुई। दो चीजों को घुमाइए मत, मिलाइए मत। आप बताइए, प्रधानमंत्री की निंदा सीबीआई की दफ्तर पर रेड मारने पर हुई थी और किसी बात पे नहीं हुई थी।
नहीं नहीं क्या? जब नहीं नहीं, जब आपके शिक्षा मंत्री के खिलाफ वारंट निकले तो प्रधानमंत्री जी को गाली दी गई, नहीं दी गई? बताइए ना। जब आपके जब आपके कानून मंत्री के खिलाफ फर्जी डिग्री का मामला था तो अरविंद केजरीवाल ने क्या कहा था मंत्री, प्रधानमंत्री जी के लिए?
देखिए देखिए अब मैं अब मैं बलूनी जी, मैं बलूनी जी आपकी थोड़ी यादाश्त, जी मैं आपकी मैं आपकी यादाश्त को थोड़ा दुरुस्त कर देता हूं।
नहीं नहीं, देखिए सौरभ जी, अभी अभी उनके आपके प्रधान सचिव के यहाँ छापा पड़ता है तो क्या कहा गया? कितने गंदे शब्दों का प्रयोग प्रधानमंत्री जी के लिए किया सौरभ जी?
सुनिए बलूनी जी, सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए बलूनी जी, मेरी बात जरा सुन लीजिए। असल में क्या आप ना झूठ बहुत बोलते हैं टेलीविजन पे, मैं आपको थोड़ा समझा दूं।
नहीं नहीं, केजरीवाल झूठ बोलते हैं सौरभ जी, केजरीवाल झूठ बोलते हैं।
आपके प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्री को नक्सली कहा, ए के फोर्टी नाइन कहा, पाकिस्तान का एजेंट कहा। आपके मुख्यमंत्री ने आपके प्रधानमंत्री ने दूसरे मुख्यमंत्री के डीएनए पे सवाल उठाया, किसी दूसरे राजनेता को शैतान कहा। मुझे नहीं मालूम कि वो ये शिष्टाचार कहां से सीख के आए हैं, और अगर आपके प्रधानमंत्री ही बात करने की तमीज नहीं जानते तो वो कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दूसरा आदमी उनसे तमीज से बात करे?
नहीं नहीं नहीं, ये सब आप झूठ बोल रहे हैं, आप सारा झूठ बोलते हैं और अरविंद केजरीवाल तो झूठ के मास्टर हैं। इस तरह की अरविंद केजरीवाल जिस तरह के झूठ के मास्टर हैं।
ये तो रिकॉर्ड पे है, ये सारी बातें तो प्रधानमंत्री की रिकॉर्ड पे हैं।
नहीं, आप बताइए कि क्या क्या आपके शिक्षा मंत्री, नहीं नहीं, आपके कानून मंत्री के समय पे क्या बोला था अरविंद केजरीवाल ने, बताइए।
ये सारी की सारी बातें और वक्तव्य प्रधानमंत्री के रिकॉर्ड पे हैं।
अभी भ्रष्ट अधिकारी राजेंद्र कुमार के लिए क्या बोला था? कर्म फूट गए हैं। ये शब्द एक दिल्ली के मुख्यमंत्री का हो सकता है।
मैं वही मैं वही देख रहा था आलोक जी अभी, और मैं आप दोनों को रोकना चाहूंगा। ये <clears throat> साल का पहला दिन है, आज का मुद्दा 2016 का पहला एपिसोड है। अभी दर्शक भी सोच रहे थे कि बड़ी मीठी मीठी बातें चल रही हैं, कांग्रेस, बीजेपी, आम आदमी पार्टी का सपोर्ट करते हुए और बहुत ही अच्छी अच्छी बात, लेकिन हकीकत फिर देखिए वहीं आकर आती है कि आप लोग खींचते खींचते चले जाते हैं बातों को। ऐसा लगता है कि पुराने मुद्दे सुलगाकर एक तरीके से झगड़ा करते रहना है। बलूनी साहब, जो बात शुरुआत की थी आपने, क्या आप अभी भी उस पर बरकरार हैं कि अरविंद केजरीवाल ने एक अच्छा कदम उठाया? आपने इतनी बातें अभी मैं ध्यान से इसलिए सुन रहा था कि देखिए एक बार फिर याद कर लीजिए, क्योंकि शुरुआत आपने की, बहुत बढ़िया कदम है, अच्छा कदम है और इस कदम में हम सब मिलकर सपोर्ट करेंगे, और दूसरी तरफ फिर इतनी सारी बातें भी मन में बैठा रखी हैं।
नहीं प्रवीण जी, बिल्कुल देखिए प्रवीण जी, देखिए मैंने पहले भी कहा और हमारा तो खैर विपक्ष दिल्ली में हम यहाँ पर विपक्ष में तो हम सवाल भी उठाते रहेंगे, जो सरकार करेगी उसका सवाल भी उठाते रहेंगे। मैंने कहा ये एक जो कदम है इसका परिणाम क्या आएंगे, समय आएगा देखेंगे, अभी देखना चाहिए, योजना शुरू हुई है, इसके क्या परिणाम आएंगे इस पर चर्चा करेंगे, ये ये मैंने कहा है। और निश्चित तौर पे अभी टेस्ट वाले दिन आने वाले हैं, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, और पंद्रह दिन के बाद असल में पता लगेगा कि योजना कितनी सफल हुई है, कितने नहीं हुई है।
हम्म।
आपको लग रहा है सफल नहीं होगी?
नहीं, बिल्कुल होनी चाहिए। देखिए, प्रदूषण का मामला कोई आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल के लिए थोड़ी है, प्रदूषण पूरी दिल्ली के लिए है।
तब तो फिर एक तब तो फिर कामयाब कदम उठाया अगर ये होनी चाहिए और आपको लग रहा है कि होगी अगर इस तरीके से चलेगी तो।
तो इसलिए नहीं नहीं, मैंने कहा ना, अगर अच्छे परिणाम रहते तो बहुत अच्छी बात है, इसके लिए साधुवाद है, इसमें कहाँ दिक्कत है? दिल्ली की जनता के लिए साधुवाद, सबके लिए साधुवाद है, इसमें क्या दिक्कत है?
अगर बुरे होते हैं तो बुरी है।
नहीं नहीं, वो बुरे होंगे तो ठीक है, फिर उस वक्त देखेंगे अगर।
उस वक्त देखेंगे, मतलब उम्मीद आप काहेगी, आप उम्मीद किस चीज की कर रहे हैं?
नहीं देखिए, इनका ये कहना है, इनका ये कहना है कि स्कीम तो बहुत
बलू
नहीं,
अच्छी है,
उम्मीद किस चीज की
देखिए,
अगर अगर सक्सेसफुल हो गई
है?
बिल्कुल प्रवीण जी,
तो बहुत अच्छी बात है और बुरी हुई तो ये तो केजरीवाल है ही मेरा बुरा आदमी।
नहीं नहीं, सफल हो गई तो पार्टी केजरीवाल ने कर दिया, सफल हो गई तो केंद्र सरकार ने सफल कर दी, और कांग्रेस ने तो कहीं रोल ही नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत मैच्योरिटी के साथ, नहीं नहीं नहीं
नहीं, कांग्रेस, मैं आलोक जी आपसे ये जरूर पूछना चाह रहा था कि कम से कम केजरीवाल सरकार जो पहली बार दिल्ली में आई, आप लोगों का बड़ा लंबे समय दिल्ली में शासन रहा, केंद्र में भी शासन रहा, बड़ा अच्छा कोऑर्डिनेशन था केंद्र और राज्य सरकार का, ये एक कम से कम एक, एक ये इशारा तो कर दिया आम आदमी पार्टी ने कि हम कुछ कर रहे हैं, हम साल की शुरुआत एक कदम के साथ कर रहे हैं जो पिछले कई सालों में कांग्रेस की सरकार नहीं कर पाई, बेशक अब उसका सपोर्ट कर रही हो हमारी, हमारी, हम जो भी कुछ कर रहे हैं उसका।
प्रवीण जी, आईबीएन7 के तमाम दर्शक आज देख रहे होंगे कि दिल्ली में जो 15 साल में कांग्रेस ने किया है, दिल्ली को एक आइडियल सिटी के तौर पर पूरा देश देखने लगा था। तमाम राजधानी के अफसर कहते थे दिल्ली की तरफ देखिए, हमने जितना काम किया है, ठीक है कमियां रही होंगी, आज आपने एक कदम उठाया, उसकी सफलता असफलता पर हम आज चर्चा कर रहे हैं, आने वाले समय में और चीजें होंगी, सरकार है तो काम करेगी, ऐसा नहीं है कि काम नहीं करेगी।
आप, आप उम्मीद कर रहे हैं सफलता की या आशंका कर रहे हैं सफलता की?
देखिए, मैं उम्मीद कर रहा हूं सफलता की, लेकिन आशंकाएं सामने नजर आ रही हैं। आशंकाओं की बात करना जरूरी है।
क्योंकि सौरभ, आशंका भी रहेगी BJP और कांग्रेस को कि कहीं सफल ना हो जाए।
अगर मैं सच्चे मन से, नहीं नहीं प्रवीण जी, अगर मैं सच्चे मन से, अगर मैं सच्चे मन से चाहूंगा कि सफल हो तो मुझ, मेरा फर्ज बनता है कि मैं आशंकाओं को निकाल के सामने रखूं।
बलूनी साहब, आपको उम्मीद, आपको उम्मीद या आशंका सफलता की?
आशंकाएं हैं, उनको दूर करना चाहिए।
हालांकि खुल के बोलोगे नहीं आप। <laughs>
क्या प्रवीण जी आलोक जी की आवाज में, बुलंद आवाज में छुप जाती है बात है, क्या बोला आपने?
आ, आपको आशंका है सफलता की या उम्मीद है सफलता की?
नहीं नहीं, देखिए, हम क्यों नहीं अच्छी उम्मीद करेंगे। एक बात प्रवीण जी, हम भी तो इसी दिल्ली में सांस ले रहे हैं, हम भी तो इसी दिल्ली में रहते हैं, ये यहाँ का अच्छा स्वच्छ पर्यावरण हम सबके लिए भी तो चाहिए, ऐसा नहीं है, हमारे को पूरी उम्मीद है।
क्योंकि आप, आप तीनों को कुछ ना कुछ चीज का इंतजार है, वो क्या है वो इस बातचीत में साफ नहीं हुआ है। तो आपकी उम्मीदों के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक और फिर एक बार नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत आपके सब दर्शकों को शुभकामनाएं।
तो आज का मुद्दा में फिलहाल इस बहस को यहीं विराम देते हैं। वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम आपको दिखाएंगे विवादों वाली राधे मां। छोटे से ब्रेक के बाद देखते रहिए आज का मुद्दा।